फिलिम में रबी तेजा और भाग सिरी बोर से मुक भूमकाओं में हैं जिनके साथ गणपती बाबू सचिन खेड़कर सत्यम राजेस जहांसी तनी केला भरानी सत्या नागा महेस छक्कम चंद्र और कई अन सायक भूमकाओं में हैं मिस्टर बच्चन हरी संकर द्वारा निर्देशिक एक तेलगू रोमांटिक एक्सन मनोरंजन फिलिम है जो फिलिम है दोहजार चौविस की भारतिय तेलगू भासा की एक्सन थिरिलर फिलिम है जिसका निर्देशिक हरी संकर ने किया है और इसका निर्माण टीजी बिस्व प एक्टरी टी सिरीज, फिलिम्स और पैनोरमा इस्टीडियो के तहर्ट सैयुक्त रूफ से किया है इसमें रवी तेजा मुक किरदार में हैं साथ ही भागसरी बोर से अपनी तेलगू डेब्यू और जगपती बाबू मुक भूंका में हैं ये फिलिम भारतिय उधोक पती सरदा इंदर सिंग पर की गई बास्तविक्त आयकर छापेमारी पर आधारित है मिस्टर बच्चन रेट फिलिम की हिंदी की आधिकारिक रिमेक है और आलच को उसे नकरात्मक समिक्छाओं के साथ 14-15 आगस 2024 को रिलीज हुई थी इसके कारण फिलिम को 13 मिनिट छोटा कर दिया गय से होती है जिसमें दिखाया जाता है कि मिस्टर बच्चन रभी तेजा जिनका नाम उनके पिता तनी केला भरानी अमिताब बच्चन के बहुत बड़े परसंसक हैं क्या कर सकते हैं और जहासी और कई अन लोगों की मौजूदगी वाला ये एपिसोड बहुत ही सांदार है ल तेलगू भासा की एक फिलिम है और जो इसके नर्देशक हैं वो हैं हरी संकर और इस फिलिम के मुख कलाकार हैं रभी तेजा भागसरी बोर से और जगपती बाबू तो दोस्तो आज हम जिस फिलिम के बारे में बात कर रहे हैं उस फिलिम का नाम है मिश्टर बच्चन तो द दिखती है मिश्टाब बच्चन के काम और इस्टाइडम को सुरधान जली देने के लिए बहुत समय समर्पित किया गया है जिसमें रभी तेजा ने सोले दीवार सहंसा और अगनिपत के संबाद बोले हैं जब आईटी अधिकारी नहीं होते हैं तो सिरी बच्चन औरकेष् हिस्सा होते हैं जिससे फिल्म को ये इस्थपित करने के लिए हिस्सा होते हैं इससे फिल्म को ये इस्थपित करने के लिए पराप्त गुंजाइस मिलती है कि नायक किशोर कुमार यूग ये राते ये मौसम से लेकर कुमार सानु यूग आशिकी तक के चार्ड बश्टर ग पहन सकता है और कभी कभी अपनी बाचीत में नाम तो सुना ही होगा जोड सकता है लेकिन नब्बे के दसक के युबाओं को हम आप के हैं कौन के नम्बरों से भी खुश कर सकता है बाय कुमार सानू के गीतों को उसके पिता सचिन खाड़े कर को प्रिये बना कर पिरमुक महिल जिक्की यानि की वाग सिरी बोर से ये नाम इसलिए रखा गया है क्यूंकि इसके पिता भी एक सौकीन संगीत प्रेमी हैं के डर को कम करके पीली के अंतर को भी पाट सकते हैं फिल्म में बहुत बाद में स्री बच्चन अकीनेगी नागेश्वर राव के तेलगू हिट गाने पर लिप सिन और निरत भी करते हैं तो दोस्तो जैसा की इस फिल्म में रवी तेजा जी के उपर जो सूट और चस्मा और जो उनका बीडी का स्टाइल है वो बहुत ही भेतरीन लगा है आपको उन फिल्मों की आदा आजाएगी जैसे की दीवार जैसी फिल्म आपके सामने होगी और उस फिल्म के कपड़े उस बारे में कीम बात कर रहा हूं क्योंकि मधैंतर तक कुछ और नहीं होता बे सब्वा गिलेमर्स जिक्की के लिए गीत गाते हैं मिश्टर बचल पुराने जमाने के संगीत और मुक्खवी नेतरी के गिलेमर को बढ़ाने पर इतना ध्यान केंदरित करते हैं कि बा कथानक को एक तरफ रख देते हैं इस फिल्म को देखकर भाक सिरी की योकता का अंदाजा लगाना अनुस्चित होगा जो केबल आँखों के सुकून देने वाली फिल्म बनना चाहती हैं मुख जोड़ी के बीच उम्र का अंतर फिल्म की कई परिसानियों में से एक है एक पल के लिए वा माफी मांगते हैं और जब कहते हैं कि तो उसे लुभाने से पीछे हट जाते हैं और खुद आश्चर के रूप में आता है हाला कि ये खुसी थोड़े समय के लिए ही रहती है रोमांस बढ़ता है और जिक्की को क्यूट के रूप में पेस किया जाता है और इस से ज़्याद कुछ नहीं तो दोस्तो जब कहानी आदी कहानी पर सुरू होती है तो रोमांस से कुछ रहत मिलती है लेकिन जल्द ही कहानी एक कटिन पर इच्छा मन जाती है भूलने लायक करदारों की एक टुकड़ी को पेस किया जाता है बाबू जगपती बाबू को पृती पच्छी के रूप में चिलाते हुए दिखाया जाता है और कुछ और उनका करदार एक खलनायक से ज़्यादा एक स्रीबच्चन ने आईटी छापे की लंबी कहानी को कुछ और रोमांटिक गानों से और भी मज़ेदार बना दिया है सायद ये फिल्म भागसरी बोरसे के लिए एक सेरील के रूप में होती जाए या ये दिखाने के लिए की रभी तेजा कैसे ना सकते हैं रेटरो संगीत के साथ साथ मिकी जे मेयर द्वारा रचित डांस नंबरों पर भी संगीतकार ने अपने बैक गुरांड इसकोर में कारवाई की और वो भी बहुत मज़ेदार दिखाई गई है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब पर दें इस वीडियो को लाइक बाद शेयर कर दें मैं मिलूंगा आपको ऐसी कोई दूसरी बेतरीन सी वीडियो के साथ इ